खन से दूध बहाने लग गईयां यम नानती तो लागे दूध जो साइवाल नसल की गाएं पालते हैं वै गोपालक मित्र इस बात से बली बाती वाकिफ होंगे कि साइवाल नसली गाएं खूबसूरत तो होती है साथी दूध छमता में भी अच्छी होती है और इनके दूध में फैट की मात्रा भी अधिक देखने को मिलती है साथी इनका सवभाव ठंडा सरल रहता है शर्त यह है कि गोपालक का सवभाव गाय के परती कैसा है जैसा गोपालक का सवभाव गाय के परती रहेगा वैसा ही गाए रिटन में उसी तरीके का सवाव परदशित करेगी इसलिए आप से मेरी गुजारिश है कि गाएों के साथ प्यार भरे सवाव के साथ बरताओ करें ताकि वैसा ही सवाव गाए भी आपके साथ प्रदशित करें नमस्कार दोस्तों आप देख रहे हैं फारम टोक और मैं जैपाल सिंग राठोड हर घर देशी गोवन्स हर खूंटे देशी गोवन्स इस मुहिम को पूरा करने के लिए आज की इस वी अगर आज आप इस चैनल पर नहीं हैं हमारे इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सबस्क्राइब कर लें नजदीक दिये गए बेल आइकन पर क्लिक कर ओल नोटिफिकेशन बेल दबाएं ताकि आने वाले भी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको रेगो हुए है इन दिनों में अडर के अंदर ग्रोथ अच्छी खासी देखने को मिलेगी अडर काफी शांदार क्वालिटी लिए है सुन्दर मुठिया थन है और थनों के बीच गैप के साथ चारो थनों का साइज परफेक्ट है पूच की लंबाई काफी अधिक है जो जमीन पर इस तरीके की पूच की शेप को बनाये रखना हम गोपालक मित्रों का भी फर्च बनता है कि हम उसे गद्देदार जमीन दें यानि की बालू मिट्टी का बिच्छावन दें यदि ऐसा नहीं कर पा रहे हैं और हम फर्स पर बिठाते हैं तो जरूर से इनके लिए गद्दे क मतल की व्यूस्ता की जानी चाहिए मैट की व्यूस्ता की जानी चाहिए धिवात द्यानचन जी इस गाये को सेल के लिए वलबबल करवा肉 मंगालिया डिक्लीज्रिक सिर्चाहरियाना के रहने वाले Recht इनके मिवाईल नमबर है 2019ấy 011354 इन मोवाईल नमबर पर संपरक करके आप विडियो कॉल करके भी गाय की जांच परक की जा सकती है 14-15 लीटर दूद छमता इस गाय की हमें बताए गई है और कीमत 45,000 रुपे 45,000 रुपीज डिमांड की गई है आपको यह गाय कैसी लगी हमें कमेंट करके जूरूर से बताएगा और आपको यह भी बता दूँ यहां से आपको ट्रांस्पोर्ट फैसिलिटी भी अवेलिबल होगी आप यहां से आपकी सिटी के अकोडिंग ट्रांस्पोर्ट के चार्जिस के बारे में भी जानकारी जरूर से ले लें गाय आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके बताएगा सुद्ध रूप से साहिवाल है आपको कै किसी लगी कमेंट में जरूर से लिखें धन्यवाद दोस्तों